गुड आफ्टरनून बच्चों। सो आज हम लोग क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे चैप्टर नाइन हिस्ट्री के, ठीक है। So first of all multiple choice question में Lord William Bentinck was instrumental in banning the practice of, ये ऑप्शन सी हो जाएगा सती सिस्टम, ठीक है। सो स्त्री पुरुष तुलना वाज रिटन बाय, ये आंसर हो जाएगा option B Tarabai Shinde, okay. और fill in the blanks, the book High Caste Hindu Women was written by Pandit Ramabai होगा। And number two, Dash started an organization called the Brahma Samaj, तो राजा राम मोहन रॉय होगा। In 1887, National Social Conference was founded by Mahadev Govind Ranade and Ramkrishna Bhandarkar, ठीक है। और number four, Bahishkrit Hitakarini Sabha was started by Doctor B R Ambedkar, ठीक। और match the following already match कर दिए हैं। और सॉरी यही हो गया आपका पेरियार रामस्वामी होगा, ठीक है, प्रिया नहीं है, प्रिया लिखा है, ठीक है, जो भी हो। पेरियार रामस्वामी ये द्राविडा काजगम पार्टी इन्होंने फॉर्म किए थे। ज्योतिराव गोविंदराव फुले सत्य शोधक समाज होगा, ठीक है। गोपाल हरि देशमुख लोकहितवादी, ठीक है, इनको कहते थे। और राजा राम मोहन रॉय ब्राह्म समाज होगा। सो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर थोड़ा देखें। Well versed in Sanskrit, Persian and several other languages. This reformer took the lead against Sati. तो ये होंगे आपका राजा राम मोहन रॉय, ठीक है। Who wrote the book Gulamgiri, जिसको स्लेवरी कहते हैं इंग्लिश में, तो जे एच फुले, ठीक है, हाँ ओके। और इसी तरह से शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में हु वर रिफॉर्मर्स, रिफॉर्मर्स किसको कहते थे, ठीक है। Reformers were those people who had the view, उन लोगों को रिफॉर्मर्स कहते थे जिनका जो विचार जो था कि यही थे उन लोगों का विचार कि जितना भी सोसाइटी में एविल्स वगैरह जो है, अनजस्ट वगैरह जो है, उसको सोसाइटी से दूर करना चाहिए, ऐसा विचार रखने वाले लोग जो है और इस पर एक्ट करने वाले लोग जो है वो रिफॉर्मर्स है। What were their views regarding western education? तो रिफॉर्मर्स का व्यू वेस्टर्न एजुकेशन के प्रति क्या था, तो डेफिनेटली ये लोग का थोड़ा अच्छा था। That means they held the view that awareness and western education, जो लोगों में सचेतना हो, ठीक है, और इस तरह से वेस्टर्न एजुकेशन हो अगर रहेगा वेस्टर्न एडुकेशन जो रहेगा तो ये ऑटोमेटिकली सोसाइटी में जितना एविल्स वगैरह जो है उसको इरेडिकेट कराने में हेल्प करेगा, सोसाइटी के एविल्स को ये दूर कराएगा, इन लोगों का ये विश्वास था। Why did Orthodox Hindus criticize Vidyasagar? Ishwar Chandra Vidyasagar को क्यों क्रिटिसाइज किया ऑर्थोडॉक्स हिंदूज लोगों ने? तो इसका आंसर होगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो है इन्होंने शास्त्र वगैरह पढ़े थे और पढ़ने के बाद इन्होंने ये भी प्रूव करके दिखाए कि शास्त्र में कहीं पर भी लिखा नहीं है कि विडो जो है रीमैरिज नहीं कर सकते हैं, ऐसा कहीं पर भी लिखा नहीं है, तो विडोज लोग शादी कर सकते हैं, इनका कहना था, ठीक है। And he openly supported the widow remarriage. Widow remarriage को इन्होंने ओपनली सपोर्ट किए और ये पसंद नहीं आया ऑर्थोडॉक्स हिंदू लोगों को, इसीलिए वो लोगों ने विद्यासागर जी को क्रिटिसाइज किए, उनका निंदा किए। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो है वो spoke against caste system, society में जो जात प्रथा है, चाइल्ड मैरिज है और इस तरह का बहुत सारा सोशल एविल्स जो है उसका अगेंस्ट में इन्होंने आवाज़ उठाया। तो ये जो भी आपको ऑर्थोडॉक्स लोग जो है उन लोगों को ये चीज़ अच्छा नहीं लगा, इसीलिए ये लोग विद्यासागर जी को क्रिटिसाइज करते थे। What kind of works were performed by the untouchables? Untouchables लोग कैसा काम करते थे उस समय? That means untouchables लोग जो है जनरली उन लोगों को ऐसा ही काम मिलता था जैसे कि डेड बॉडी जो होगा उसको रिमूव करना, ठीक है, और making leather goods, leather goods वगैरह बनाना, that means जूता वगैरह बनाना, ओके, और इसी तरह से टैनिंग लेदर होगा, स्वीपिंग स्ट्रीट और क्लीनिंग टॉयलेट एंड ड्रेन्स, जितना भी आपका जो काम, ऐसा काम जिस काम को सोसाइटी का लोग जो है वो काम जो है आपका तुच्छ मानते थे, इस तरह का काम जनरली अनटचेबल्स लोग करते थे। That means they had to do all the works which didn't have any respect in the society. ऐसा काम जिनका सोसाइटी में कोई भी रिस्पेक्ट नहीं होता था, ये सारा काम अनटचेबल्स लोगों का द्वारा करवाया जाता था, ठीक है। Who were Kandukuri Veeresalingam? ये था prominent social reformer from Andhra Pradesh से, and he fought against social evils. इन्होंने सोशल एविल्स के अगेंस्ट में लड़े हैं और इन्होंने एनकरेज भी किए इंटर कास्ट मैरिज को, ठीक है, और इसी तरह से कास्ट सिस्टम का अगेंस्ट में ये लड़े हैं। और इन्होंने हितकरणी स्कूल 1908 में इसका भी एस्टैब्लिशमेंट करते हैं कंदुकुरी वीरेशलिंगम। और लॉन्ग आंसर में discuss the condition of women in the nineteen century India with reference to the evils prevalent in the society. Society में जो एविल्स वगैरह प्रिवेलेंट है, ठीक है, उसका जो अगेंस्ट में उसका अगेंस्ट में nineteen century, one minute, discuss the conditions of women in the nineteen century. तो नाइनटीन सेंचुरी में women का कंडीशन कैसा था ये पूछ रहा है, ठीक है, बाकी से कोई मतलब नहीं, ठीक है। नाइनटीन सेंचुरी में women का कंडीशन कैसा था, they were married off at an early age, जब छोटे होते थे तभी इन लोगों को शादी कर दिया जाता था, okay. And they had to remain under the dominance of their husband, और पूरा ज़िंदगी अपना हस्बैंड का अधीन में रहना पड़ता था। If they lost their husband, अगर इन लोगों का हस्बैंड अगर गुजर जाते तो they had to sacrifice their lives putting themselves in the burning fire of their husband. That means अगर हस्बैंड गुजर जाते तो हस्बैंड का जलते हुए चिता पर जल करके इनको भी अपना जीवन का बलिदान करना होता था। After declaring sati as an illegal, और बाद में सती तो ये इलीगल डिक्लेयर किया है, उसके बाद भी इन लोगों को बहुत सारा पैथेटिक लाइफ जीना पड़ा इन लोगों को। That means in लोगों को बहुत सारा परेशानी लाइफ में था, जैसे कि they had to shave their head, अपना बाल को that means save करना है, wear white cloth, white cloth पहनना है। They couldn't attend any religious ceremony, कोई भी आपका रिलीजियस सेरेमनी अटेंड नहीं कर सकते थे। And they could eat only a specific kind of food, और सारा फूड ये लोग नहीं खा सकते, जैसे कि मीट नहीं खा सकते, और आपका इसी तरह से स्वीट्स वगैरह नहीं खा सकते। बहुत सारा चीज़ में इन लोग का प्रतिबंध था महिला लोग के लिए, ठीक है। And women didn't have any right but all the rights were enjoyed by men. और महिला को कोई अधिकार नहीं था, सारा का सारा अधिकार जो है सिर्फ पुरुष को ही दिया हुआ था। Why was the practice of sati considered as the most heinous social evil during the 19th century? 19th century का सबसे बड़ा जो evil क्यों माना जाता है सती को? तो okay, widows immolated alive on their husband funeral pyre. That means यही है कि हस्बैंड का जलते हुए चिता पर इनको और जल करके अपना जान देना होता था, तो हीनियस क्राइम तो है ये पर। Okay, Orthodox held the view that the act of self-immolation provided the victim's dead husband a spiritual salvation. Orthodox लोग यही कहते थे कि आ, अगर हस्बैंड का जलते हुए चिता पर अगर ये लोग जल करके मरेगी तो इनका विडो, तो हस्बैंड का जो मरे हुए आत्मा, जो मरे हुए हस्बैंड जो उनका आत्मा को मुक्ति मिलेगा, ऐसा बिलीव करते थे ऑर्थोडॉक्स लोग। Act of sati was compulsory. Third है कि आपका सती जो है ये कंपलसरी था, एंड ये जो अपना लाइफ को सेक्रीफाइस करना होता था women को, ये बहुत ही अनबियरेबल है। That means अगर जलते हुए जित-, चिता पर जल करके अपना जान देना कोई आसान बात तो नहीं है। How did B R Ambedkar seek to fight the caste system? Caste system, okay. He was the architect of Indian Constitution. Indian Constitution लिखने वाला बी आर अंबेडकर ही है। और 1927 में इन्होंने टेम्पल एंट्री मूवमेंट स्टार्ट किए, जिसके जरिए जो अनटचेबल्स लोग जो है इन लोगों को टेम्पल में, अ, जाना मनाही था, टेम्पल में पैर रखना मनाही था, तो ये लोग टेम्पल में भी जा सकते हैं। 1927 में टेंपल एंट्री मूवमेंट इसीलिए स्टार्ट किए थे, इन लोगों को भी टेंपल में जाने के लिए मिले, इन लोगों को भी रिस्पेक्ट मिले। To promote the social economic upliftment of the depress class, इसी तरह से जितना भी आपका social economic, socially economically backward है, ठीक है, डिप्रेस्ड क्लास है सोसाइटी में, अनटचेबल्स है, दलित है, ठीक है, इन लोगों का बेटरमेंट के लिए इन्होंने काम किए। और doctor Ambedkar started the Bahishkrit Hitakarini Sabha इन्होंने स्टार्टेड किए, यही अनटचेबल्स लोगों को अपलिफ्ट करने के लिए, इन लोगों को प्रोग्रेस लाने के लिए, रिफॉर्म लाने के लिए। And for eradication of untouchability, और इसी तरह से अनटचेबिलिटी जो है, छुआछूत जो है, उसको दूर करने के लिए ही organise all India schedule caste federation भी इन्होंने एक सेटअप करते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। Now write short note on the contribution of the following towards fighting the cause of untouchability. Mahatma Gandhi ji और पेरियार रामास्वामी, ये दोनों का बारे में थोड़ा देखते हैं। तो महात्मा गांधी जी का कंट्रीब्यूशन क्या है? Gandhi ji coined the term Harijan and founded All India Harijan Sangh. First time अगर हरिजन वर्ड यूज़ किए तो गांधी जी ने यूज़ किए और ये हरिजन वर्ड गांधी जी ने यूज़ किया जनरल अनटचेबल्स लोगों के लिए। और वो चाहते थे कि सोसाइटी में जो अनटचेबिलिटी है उसको एबोलिश किया जाए, उसको हटाना जरूरी है। He himself clean the toilet, वो अपने से ही टॉयलेट भी साफ करते थे। और क्यों करते थे? To dignify the work of Bhangi, जो एक टॉयलेट साफ करने लोग जो है, इन लोगों का डिग्निटी को, आ, आ, इन लोगों का जो सम्मान को बढ़ाने के लिए गांधी जी खुद ही टॉयलेट साफ किए और लोगों को ये मैसेज देने के लिए कोई भी काम छोटा नहीं होता है, ठीक है। ही कंसिडर्ड अनटचेबिलिटी अ सिन, और गांधी जी मानते थे कि अनटचेबिलिटी जो है, ये प्रैक्टिस जो है, छुआछूत का प्रैक्टिस जो है, ये एक पाप है। ओके, इसी तरह से Periyar Ramaswamy, he began the self respect movement, इन्होंने सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट स्टार्ट किए और ये सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट जो है spread the principle of self respect and helped in eradication of caste system, caste system को इरेडिकेट करने में और इसी तरह से आपका, अ, सेल्फ रिस्पेक्ट को बढ़ाने के लिए, जो छोटा जात है उन लोगों का सेल्फ रिस्पेक्ट को बढ़ाने के लिए और कास्ट सिस्टम को इरेडिकेट करने के लिए काम किए इन्होंने, ठीक है। 1944 में इन्होंने एक पार्टी फॉर्म करते द्राविडा काजागम पार्टी, ओके, और इसका एम था एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी को एबोलिश करना भी इनका एम था। और डी में do you think in the 21st century women are treated on an equal footing in our male-dominated society? Cite examples in favor or against. तो 21st century में क्या मेल और फीमेल इक्वल है? बोल रहे हैं अप्रोक्स तो इक्वल है। अगर देखेंगे 21st century में, अ, women जो है इन लोगों को भी मेल का तरह लगभग इक्वल ट्रीट किया जाता है।
women का भी पास भी वो सभी राइट है जो पास्ट में जो होता था सिर्फ मेल ही उस राइट को एंजॉय करते थे। और दिस डेज अगर हम लोग देखेंगे तो एवरी फील्ड में वीमेन्स है, ठीक है, हायर पोस्ट में है, ये लोग एडमिनिस्ट्रेशन में भी है, पॉलिटिक्स में भी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हर जगह महिला लोग है। तो हम लोग ये तो कह सकते हैं पास्ट का कंपैरिजन में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जो है महिला और पुरुष में लगभग समानता है। Okay, In spite of passing of so many laws in favor of impoverished class, they still are unable to enjoy many basic rights. Do you agree or not? That means बहुत सारा कानून पास होने के बावजूद भी ये आपका अनटचेबल्स लोग जो है, ठीक है, और इसी तरह से दलित लोग जो है, जो आपका ये सोसाइटी का, ये लोग बेसिक राइट इन लोगों को नहीं मिल रहा है बोल रहे हैं। डेफिनेटली ये है ही। Yes, in many cases we see, हम लोग को देखने को मिलता है लॉज आर रिटर्न, कानून तो लिखा है किंतु कानून जो है पेपर तक ही सीमित है और प्रैक्टिकलिटी में लोग जो है इसको फॉलो नहीं करता है, ठीक है। और बहुत सारा लॉ पास किया है, बहुत सारा अधिकार दिया गया अनटचेबल्स लोगों को, बट दूसरा बात ये भी है कि अनटचेबल्स लोग उस कानून से अनअवेयर है, उन लोगों को पता ही नहीं है, ठीक है। ओके, हम्म, ई वैल्यू कॉर्नर में क्या दिया है? As late in nine 1829 untouchables was not allowed to attend school, even government schools. Okay, 1829 उस समय बोल रहे हैं कि अनटचेबल्स लोग जो है इन लोगों को, ठीक है, आ, स्कूल जाने के लिए अनुमति नहीं था। अगर कोई टीचर, अगर टीचर का दिल में अगर दया होगा तो कोई अनटचेबल्स लोग जो है पढ़ने के लिए बहुत इच्छा दिखाते हैं तो क्लासरूम का बाहर में उनको रख देते थे। और ये इसलिए रखते थे कि ताकि अंदर में तो ब्राह्मण्स लोग बैठे हुए, ब्राह्मण्स का बच्चा बैठे हुए, ठीक है, तो अगर वो दलित का बच्चा अगर अंदर क्लास में बैठ करके पढ़ेंगे तो फिर ब्राह्मण का बच्चा इम्प्योर हो जाएगा, उस समय का सोच तो ये था ना। तो इसीलिए कुछ अगर टीचर ऐसे भी थे जिनका दिल में दया होता था तो वो ऐसा जो पढ़ना चाहते थे दलित का बच्चा उनको दरवाज़ा का बाहर में रख देते थे। तो क्या डू यू एग्री, क्या ये सही था, ठीक है, या नहीं था? अब ये आप अपने से आंसर दीजिए, आपको क्या लगता है। हम तो बोलेंगे कि no, untables untouchables too should have right to sit and learn together, उन लोगों को भी होना चाहिए, मेरा तो कहना यही है, बाकी आपका अपना विचार है, ठीक है। सो ये चैप्टर यहाँ ख़त्म होती है। थोड़ा सा टाइम नहीं मिला था कल, थोड़ा जल्दबाजी में ये बना दिया, ठीक है। और कल से हम लोग का फिर रेगुलर क्लासेस स्टार्ट हो जाएगा दूसरा चैप्टर से, ठीक है। Okay, thank you, bye bye.